कहानी की शुरुआत में ही हम डेविड नाम के एक आदमी को देखते हैं, जो कि इलीगल कामों के साथ जुड़ा हुआ था। लेकिन वो अपने एक पार्टनर को कहता है कि अब वो ये काम नहीं करेगा और उसके जितने भी सारे पैसे बाकी है वो लौटा दे। लेकिन उसका वही पार्टनर डेविड को धमकाता है और उसे एक और काम करने के लिए कहता है और इसी बात पर डेविड के साथ उस आदमी की हाथापाई हो जाती है और एक्सीडेंटली डेविड के हाथों उसकी मौत हो जाती है। और तभी वहाँ पर पुलिस की एक जीप जा रही थी और ये देखकर डेविड वहाँ से भागता है और पुलिस डेविड के पीछे पीछे भागती है। और इसके बाद ही हम देखते हैं कि डेविड भागते हुए एक अंडर कंस्ट्रक्शन साइट में आता है, जहाँ पर वो विजय सालगांवकर को बाहर निकलते हुए देखता है। इसके बाद डेविड अपने घर पहुंचता है और वो अपने वाइफ और बेटे को लेकर यहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वहाँ पर पुलिस आ जाती है और डेविड को अरेस्ट कर लेती है और डेविड की सात साल की सजा हो जाती है। और इसके बाद कहानी सात साल आगे शुरू होती है, जहाँ पर हम विजय, नंदिनी, अंजू और अन्नू को देखते हैं, जो कि खुशी-खुशी अपनी जिंदगी जी रहे थे। और विजय ने अपने करियर में बहुत तरक्की भी की थी और उसने एक मूवी थिएटर ओपन किया था जो कि बहुत ही अच्छी चल रही थी और साथ ही में विजय एक फिल्म प्रोड्यूस करना चाहता था। इसके लिए वो एक famous screen writer Murad Ali के साथ कांटेक्ट में था और वो दोनों मिलकर एक स्क्रिप्ट के ऊपर काम कर रहे थे। लेकिन उन दोनों में से किसी को भी इस कहानी का एंडिंग पसंद नहीं आ रहा था, इसीलिए उन लोगों की फिल्म अब तक नहीं बनी थी। दूसरी तरफ हम नंदिनी को देखते हैं जो कि विजय के इस फिल्म बनाने के फैसले से ज़्यादा खुश नहीं थी, क्योंकि उसे लग रहा था कि ये सब कुछ से बेकार में पैसे बर्बाद होंगे और उन्हें अपने पैसे अपनी बेटियों के लिए बचा कर रखने चाहिए थे। लेकिन विजय नंदिनी को ज़्यादा चिंता करने के लिए मना करता है। दूसरी तरफ हम विजय और नंदिनी के दो पड़ोसी को देखते हैं जिनका नाम था जेनी और शिव। और विजय के ही एक ज़मीन को इन लोगों ने खरीद लिया था और शिव एक अल्कोहलिक है जो कि शराब पीकर अपनी वाइफ जेनी को मारता पीटता था। और विजय और नंदिनी अक्सर इन लोगों के झगड़े के बीच में आकर जेनी को बचाती थी और वो दोनों कंटिन्यूअसली जेनी को पुलिस में कंप्लेन करने के लिए कहते थे। और नंदिनी के साथ जेनी की अच्छी बॉन्डिंग थी और वो अपनी मन की सारी बातें जेनी को बताया करती थी। इसके बाद हम देखते हैं कि सात साल पहले जो हादसा हुआ था इसके वजह से अंजू को पीटीएसडी था और जब भी उसके आसपास टेंशन का माहौल बन जाता था तो उसे दौरे पड़ते थे और इन सारी बातों से विजय और नंदिनी काफी परेशान थे। फिर ये देखा जाता है कि महेश देशमुख और मीरा देशमुख लंदन से थोड़े दिनों के लिए गोवा आए हुए थे और महेश विजय से उनके थिएटर में मिलने के लिए आते हैं और विजय महेश को यहाँ पर देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं होते हैं और महेश विजय को कहते हैं कि वो लोग हर साल सैम के बर्थडे पर यहाँ पर आते हैं और पूजा रखवाते हैं, लेकिन पंडित जी ने उन लोगों को ये कहा है कि सैम का अंतिम संस्कार नहीं हुआ है और बिना अस्थियों के ये पॉसिबल नहीं है, जिसके वजह से सैम की आत्मा को मुक्ति नहीं मिलेगी। और इसीलिए महेश विजय से रिक्वेस्ट करता है कि सैम की बॉडी कहाँ पर है, विजय ये उन्हें बता दे, जिससे कि वो लोग सैम का आखिरी काम कर सके। और महेश विजय को कहते हैं कि इन सब के बारे में वो किसी को भी नहीं बताएंगे, लेकिन विजय चाहते हुए भी महेश का हेल्प नहीं कर पाते हैं और उन्हें यहाँ से चले जाने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं कि मीरा देशमुख आज तक अपने बेटे की मौत के गम से उभर नहीं पाई है और वो आज भी विजय को सजा देने के लिए तैयार है, सिर्फ उन्हें सही वक्त और सबूतों के इंतजार थे। दूसरी तरफ ये दिखाया जाता है कि नंदिनी आज तक इस बात से डरी हुई रहती है कि आखिर कभी पुलिस को सैम की डेड बॉडी मिल जाएगी और उनके पूरे परिवार को पुलिस अरेस्ट कर लेगी। और इसीलिए नंदिनी अक्सर विजय से ये बात पूछा करती थी कि आखिर विजय ने सैम की डेड बॉडी कहाँ पर दफनाया था, लेकिन विजय कभी भी अपने परिवार को इन सब के बारे में बताना नहीं चाहता था क्योंकि इससे उन लोगों पर खतरा हो सकता है। और वो नंदिनी को भरोसा देता है कि वो उन लोगों को कुछ भी नहीं होने देगा। और विजय की इन सारी बातों से नंदिनी काफी परेशान हो जाती है और उसे लगता है कि विजय को इन सब का कोई परवाह ही नहीं है और इसीलिए वो अपने दिल की बातें जेनी को अक्सर बताया करती थी। और जेनी से नंदिनी को ये पता चलता है कि दरअसल लोग अंजू और सैम के बारे में बुरी बुरी बातें करते हैं और सबको यही लगता है कि जरूर सैम के साथ अंजू का कोई रिश्ता था और विजय को उन दोनों के बारे में पता चल गया था, इसीलिए विजय ने ही गुस्से में सैम को मार डाला है। लेकिन ये सारी बातें सुनकर नंदिनी बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाती है और वो जेनी को ये कह देती है कि इसमें अंजू की कोई गलती नहीं थी, बल्कि वो लड़का ही बुरा था और उन लोगों को तो पता भी नहीं है कि बॉडी कहाँ है। और इतना ही कहकर नंदिनी को होश आ जाता है और वो चुप हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि एक दिन गोवा के आईजी तरन एलावत सब इंस्पेक्टर लक्ष्मीकांत गायतोंडे को मिलने के लिए बुलाते हैं, जो कि पिछले सात सालों से सस्पेंड था। और गायतोंडे को मिलकर एलावत ये कहता है कि दरअसल विजय के केस को वो लोग फिर से इन्वेस्टिगेट कर रहे थे और गायतोंडे विजय के बारे में बिल्कुल सही था, इसीलिए उसे भी इस केस में इन्वॉल्व किया जा रहा है। और ये बात सुनकर गायतोंडे बहुत खुश हो जाता है कि वापस से उसे विजय से बदला लेने का एक मौका मिला था और वो लोग जोरों शोरों से काम करना शुरू करते हैं। और इसके बाद ये भी देखा जाता है कि जेनी और शिव दरअसल पुलिस ऑफिसर्स थे और वो लोग पिछले दो सालों से अंडरकवर काम कर रहे थे और विजय के पूरे परिवार के ऊपर नजर रख रहे थे। और नंदिनी के साथ आज तक जेनी की जो भी सारी बातचीत हुई थी वो सब कुछ उन लोगों ने रिकॉर्ड किया था। यहाँ तक कि विजय के पूरे घर में भी उन लोगों ने माइक्रोफोन्स लगाए थे। और उस दिन जब नंदिनी ने हड़बड़ाहट में जेनी को सैम की डेड बॉडी के बारे में बात कही थी, वो भी जेनी ने रिकॉर्ड कर लिया था और इसी ऑडियो क्लिप के भरोसे वो लोग इस केस को फिर से इन्वेस्टिगेट करना शुरू करते हैं। और ये पता चलता है कि दरअसल तरन और मीरा दोनों अच्छे फ्रेंड्स थे और इन लोगों ने मिलकर ही शिव और जेनी को विजय के पास की ज़मीन खरीद कर दिया था, जिसके वो लोग विजय पर नज़र रख सके। और उन्हें एक ऐसे ही मौके का तलाश था जिससे कि विजय के खिलाफ उन लोगों को कोई सबूत मिले। दूसरी तरफ हम डेविड को देखते हैं जो कि सात साल की सज़ा पूरी करके जेल से बाहर निकलता है और वो जब अपनी वाइफ और बेटे से मिलने के लिए जाता है तो वो देखता है कि उनकी कंडीशन बहुत ही ख़राब है और डेविड तय करता है कि वो अपने परिवार को सपोर्ट करने के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा। फिर वो काम ढूंढने के लिए निकल पड़ता है और इसी दौरान ही विजय के साथ एक दो बार डेविड की मुलाकात होती है, लेकिन डेविड विजय को पहचान नहीं पाता है। और इसके बाद ही जब सैम के केस को लेकर वापस इन्वेस्टिगेशन शुरू होता है और डेविड को इसके बारे में पता चलता है कि जो भी सैम के मर्डरर के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन दे सकता है उसे पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे, तभी डेविड विजय को पुलिस स्टेशन से बाहर निकलते हुए देखता है और उसे थर्ड अक्टूबर 2014 की उसे रात की वही बात याद आती है कि वो विजय को पुलिस स्टेशन से बाहर निकलते हुए देखा था और डेविड समझ जाता है कि विजय ही सैम देशमुख का मर्डरर है। और इसके बाद डेविड जाकर तरन से मिलता है और तरन और मीरा से वो 25 लाख रुपए की डिमांड करता है और तभी वो ये बताएगा कि सैम की बॉडी कहाँ पर है। और इसके बाद मीरा और महेश डेविड को 25 लाख रुपए देते हैं और इसके बाद डेविड उन लोगों को कहते हैं कि पुलिस स्टेशन के जमीन के नीचे ही सैम देशमुख का बॉडी है और डेविड ने विजय को ये काम करते हुए देखा है। और ये बात सुनकर वहाँ पर मौजूद सभी हैरान रह जाते हैं। और इसके बाद सारे प्रोटोकॉल्स को फॉलो करके पुलिस स्टेशन की ज़मीन को खोदा जाता है और वहाँ पर उन्हें स्केलेटन मिलता है और इसके बाद इन्हीं सारे स्केलेटन को फॉरेंसिक लैब भेजा जाता है। दूसरी तरफ विजय को भी ये पता चल जाता है कि पुलिस स्टेशन खोद कर उन्हें सैम की बॉडी मिल गई है, जो बात सुनकर विजय बहुत ही परेशान हो जाता है। और इसी सबूत के वजह से कोर्ट से वो लोग विजय और उसके पूरे फैमिली से इन्वेस्टिगेट करने का परमिशन ले लेते हैं और फिर उन लोगों को पुलिस स्टेशन बुलाया जाता है और वापस से पूछताछ किया जाता है। विजय और बाकी सब अपने अपने एलिबाई पर ही स्टिक करते हैं, लेकिन इसके बाद ये देखा जाता है कि विजय को अलग रख के अंजू, अन्नू और नंदिनी पर गायतोंडे फिर से हाथ उठाता है और ये देखकर विजय तरन से रिक्वेस्ट करता है कि ये सब कुछ बंद करें। और इसी दौरान देखा जाता है कि अंजू को फिर से दौरा पड़ता है और विजय तरन को कहता है कि वो सब कुछ कबूल करने के लिए तैयार है, बस डॉक्टर को बुलाया जाए। और फिर तरन इस बात के लिए मान जाता है। फिर ये देखा जाता है कि विजय के कन्फेशन को रिकॉर्ड किया जाता है और विजय कहता है कि दो अक्टूबर की रात को उसकी फैमिली घर पर नहीं थी और विजय जब घर लौट रहा था तब उसने अपने गार्डन में किसी अनजान आदमी को देखा था और उसे लगा था कि वो एक चोर है और इसीलिए विजय ने एक रॉड से उस चोर के सर पे मारा था, लेकिन गलती से उसकी मौत हो गई थी। और जब विजय को पता चलता है कि उसके हाथों से एक मर्डर हो गया है तो वो इस पूरे इंसिडेंट को अपनी फैमिली और पुलिस से छुपाने के लिए जल्द से जल्द उस बॉडी को ठिकाने लगा देता है और उसके परिवार को इन सब के बारे में कुछ भी नहीं पता है। और तरन और मीरा ये समझ जाते हैं कि विजय अपने परिवार को बचाने के लिए झूठ बोल रहा है और विजय का कन्फेशन तो उन लोगों को मिल गया था, लेकिन मीरा चाहती थी कि विजय के परिवार को भी सजा मिले। और इसके बाद देखा जाता है कि विजय को कोर्ट में पेश किया जाता है, लेकिन कोर्ट में विजय इस बात से मुकर जाता है और वो कहता है कि पुलिस ने ज़बरदस्ती उससे ये कन्फेशन लिया था। दूसरी तरफ जब ये न्यूज़ टीवी पे आती है तो राइटर मुराद अली को इन सब के बारे में पता चलता है और वो तुरंत आईजी तरन इलाहाबाद से मिलने के लिए आते हैं, जहाँ पर मीरा और महेश भी मौजूद थे। और मुराद अली अपने और विजय के मुलाकातों के बारे में और उन दोनों के एक साथ एक फिल्म के ऊपर काम करने के बारे में सब कुछ बताते हैं। दरअसल मुराद अली यहाँ पर ज़्यादातर रहते नहीं थे, इसीलिए उन्हें इस केस के बारे में थोड़ा-थोड़ा ही पता था और ये विजय ही वही विजय सालगांवकर है, ये बात मुराद अली को पता नहीं थी। और फिर वो विजय की कहानी को इन सबको सुनाते हैं, जो कि विजय के खुद की ज़िंदगी से ही इंस्पायर्ड था। और ये बात सुनकर तरन, मीरा और महेश हैरान हो जाते हैं कि विजय अपने ही ज़िंदगी की कहानी को लेकर एक फिल्म बनाने वाला था और विजय ने इस कहानी को लेकर एक स्क्रिप्ट लिखने के लिए मुराद अली को हायर किया था। और मुराद कहते हैं कि इस फिल्म की एंडिंग में कहानी का हीरो जेल जाता है और इस कहानी से विजय सेटिस्फाइड नहीं था, क्योंकि उसे लगा था कि ऐसी कहानी पब्लिक को पसंद नहीं आएगी, जिसकी वजह से उनकी फिल्म फ्लॉप हो सकती है। इसीलिए वो लोग किसी और एंडिंग के बारे में सोचते हैं और वो एंडिंग बिल्कुल एक्यूरेट हो और वेल रिसर्च्ड हो, इसके बारे में भी वो लोग ध्यान रखते हैं और इसीलिए उन लोगों की फिल्म नहीं बन रही थी। और इतने लंबे समय के दौरान उनकी कहानी कहीं चोरी ना हो जाए, इसीलिए विजय ने अपने इस कहानी को एक बुक के रूप में पब्लिश किया था, जिसका नाम था दृश्यम। और दृश्यम नाम की ये बुक मुराद अली के नाम से ही पब्लिश हुई थी। और ये सारी बातें सुनकर वो लोग हैरान रह जाते हैं। दूसरी तरफ कोर्ट में विजय के लॉयर भी ये साबित करते हैं कि दरअसल विजय के ऊपर जो चार्जेस लगाए गए थे और उसके खिलाफ जो कुछ भी कहा गया था वो सब कुछ दृश्यम नाम के इसी बुक के प्लॉट से लिया गया है। और गायतोंडे से तरन को ये खबर मिल रही थी कि कोर्ट में क्या हो रहा था और वो लोग बिल्कुल परेशान हो जाते हैं। और इसके बाद मुराद अली उन लोगों को ये कहते हैं कि विजय ने एक और एंडिंग के बारे में उनसे बात किया था जो कि उन्हें काफ़ी रिस्की लगा था, इसीलिए उन लोगों ने इस एंडिंग को कैंसिल कर दिया था।
इसके बाद मुराद अली उसी कैंसिल किए हुए एंडिंग के बारे में बताना शुरू करते हैं और दूसरी तरफ हम रियलिटी में कोर्ट में देखते हैं कि पुलिस स्टेशन से मिले हुए उन स्केलेटन का डीएनए रिपोर्ट आता है, जहाँ पर ये पता चलता है कि दरअसल ये स्केलेटन तो समीर देशमुख का है ही नहीं। और फिर हम देखते हैं कि दरअसल जिस दिन से ये सारी कहानियाँ शुरू हुई थी, उसी दिन से ही विजय खुद को और अपने परिवार को बचाने का तरीका ढूंढ रहा था, क्योंकि उन्हें पता था कि एक ना एक दिन सैम की बॉडी ज़रूर मिल जाएगी और तब वो क्या करेंगे इसी का प्लानिंग वो कर रहे थे। और तभी से ही वो सैम के कद काठी के जैसे ही और ठीक सर पे चोट लगने की वजह से ही मौत होने वाले किसी बॉडी के तलाश में थे और एक दिन उन्हें ऐसी ही एक बॉडी मिल जाती है और फिर इसी बॉडी को जिस चर्च में दफनाया गया था उसी चर्च में काम करने वाले एक आदमी से विजय जान पहचान बढ़ाते हैं और फिर उस आदमी के सारे कर्जे को चुकाकर और उनकी बेटी की पढ़ाई और शादी की जिम्मेदारी लेकर विजय उनकी बहुत मदद करते हैं, जिससे कि वो आदमी विजय का एहसानमंद था। और इसके बाद एक दिन मौका देखकर विजय उस आदमी को अपनी ज़रूरत के बारे में बताता है और विजय सैम के जैसे ही उसी डेड बॉडी का स्केलेटन मांगता है और फिर वो आदमी भी अपना एहसान उतारने के लिए विजय जो मांगता है उसे दे देता है और फिर विजय उस स्केलेटन को संभाल कर रख देता है। इसके बाद मुराद अली से ही कहानी के थ्रू ये पता चला था कि अगर पुलिस उस डेड बॉडी को ढूंढ लेगी तो उसे पास के ही किसी फॉरेंसिक लैब में लेकर जाया जाएगा और फिर और उस बॉडी की फॉरेंसिक टेस्ट होगी और डीएनए टेस्ट होगा, जिससे कि उस बॉडी की पहचान हो। और इसीलिए विजय पुलिस स्टेशन के करीब जो फॉरेंसिक लैब था उसी लैब के सिक्योरिटी गार्ड को अपने फिल्म में रोल देने का झांसा देकर उससे दोस्ती कर लेता है। और ये देखा जाता है कि अक्सर रातों को वो सिक्योरिटी गार्ड विजय को अपने साथ लैब के अंदर लेकर आता है और वो दोनों बैठकर शराब पीते हैं। और जिस दिन विजय को ये पता चला था कि सैम की बॉडी मिल गई है और उसकी बॉडी को फॉरेंसिक लैब में लेकर आया गया है, उसी दिन रात को विजय उसी सिक्योरिटी गार्ड के साथ फिर से लैब के अंदर जाता है और जब वो गार्ड शराब के नशे में बेहोश था तब विजय मौका देखकर सैम के स्केलेटन्स के साथ उसके पास रखे हुए डेड बॉडी के स्केलेटन बदल देते हैं। और इसी वजह से ही डीएनए रिपोर्ट में ये साबित नहीं हो पाती है कि ये सैम की बॉडी है। और कहानी का ये एंडिंग सुनकर और कोर्ट में जो कुछ भी चल रहा है वो जानकर महेश, मीरा और तरन तीनों ही दंग रह जाते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं सारे सबूत विजय के फेवर में थे, इसीलिए कोर्ट से अब विजय के ऊपर ये सारे इल्जाम हटा देने का ऑर्डर दिया जाता है और विजय को बाइज्जत बरी किया जाता है और तरन अहलावत को जज मिलने के लिए बुलाते हैं। और जब तरन जज से मिलने के लिए आते हैं तभी विजय के साथ तरन की मुलाकात भी होती है, लेकिन उन लोगों में कोई बात नहीं होती। और इसके बाद तरन इन सारी चीज़ों का रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेते हैं और जज तरन को कहते हैं कि अनसॉल्व्ड केसेस उनके सिस्टम में कोई नई बात नहीं है, इसीलिए अब वो लोग इस केस को बंद कर दे। और फिर तरन जज की बात मान लेते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि महेश, मीरा और मुराद अली भी विजय को यहाँ से जाते हुए देखते हैं, लेकिन वो लोग भी अब कुछ भी नहीं कर पाते हैं। और इसके बाद ये देखा जाता है कि दरअसल विजय ने सैम के स्केलेटन्स को जला दिए थे और उसकी अस्थियों को एक दिन वो महेश के घर के सामने रख कर आता है। और फाइनली महेश और मीरा दोनों सैम के अंतिम संस्कार करते हैं और महेश मीरा को कहते हैं कि आखिर उन लोगों को जो भी चाहिए था उन्हें मिल गया है और अब मीरा विजय को जाने दे। और हम देखते हैं कि मीरा और महेश को कहीं ना कहीं अपने बेटे के आखिरी काम करके शांति मिल जाती है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि विजय दूर से ही उन लोगों को देख रहा था और फिर वो वहाँ से अपने परिवार के पास आ जाता है और वो लोग एक साथ बहुत खुश थे। और आखिर में विजय ये कहते हैं कि वो अपने परिवार से बहुत प्यार करता है और उन लोगों के लिए वो कुछ भी कर सकता है और इसके लिए चाहे इंसान उसे मतलबी कहे या खुदगर्ज। और इसी के साथ ही ये कहानी यहीं पर ही ख़त्म हो जाती है।